हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं CA RUCHI GOYAL। आज का इंपॉर्टेंट अपडेट है Udyam Registration पे। जैसे कि आप जानते हैं कि जिन लोगों के पास ऑलरेडी Udyog Aadhaar registration था उन्हें अपना Udyam Registration में कन्वर्जन जरूरी है बाय थर्टी फर्स्ट मार्च 2021। लेकिन सब लोग वेट कर रहे हैं कि कब ये registration ओपन होगा, क्योंकि Udyam Registration एकदम न्यू यूज के लिए तो ओपन हो चुका है, बट किसी के पास ऑलरेडी Udyog Aadhaar registration है और वो कन्वर्ट कराना चाहता है Udyam Registration में, तो उसका लिंक अभी भी ओपन नहीं हुआ है। तो आप देख रहे हैं Udyam Registration का पोर्टल। तो आइए देखते हैं क्या इसमें अपडेट आया है। जिन लोगों का ऑलरेडी Udyog Aadhaar registration है और वो कन्वर्ट कराना चाहते हैं Udyam Registration पे, उसको सेकंड लिंक पे क्लिक करना है। तो हम इस लिंक पे चलते हैं। तो आप देखिएगा, अब आपके पास ऑप्शन नहीं है, आप अपना पुराना Udyog Aadhaar registration नंबर डाल के उसको वेटिंग लिस्ट में जाने का registration कन्वर्जन के लिए। अब यहाँ पे आ रहा है कमिंग सून। इससे ऐसा लग रहा है कि जल्दी से फॉर्म ओपन होने वाला है कन्वर्जन के लिए Udyam Registration से। अब आप देखिएगा, हमारे होम स्क्रीन पे हम जाते हैं और देखते हैं कि क्या नोटिफिकेशन आया है उन लोगों के लिए जो ऑलरेडी Udyog Aadhaar में रजिस्टर्ड हैं। Clarification on existing entrepreneurs memorandum, Udyog Aadhaar memorandum, new Udyam registration regarding. तो ये एक नया अपडेट आया है, चलिए देखते हैं क्या है इस अपडेट में। ये अपडेट स्पेसिफिकली उन्हीं लोगों के लिए है कि जिनका ऑलरेडी Udyog Aadhaar registered था बाय थर्टीएथ जून 2020 और उन लोगों को अपना Udyog Aadhaar कन्वर्ट कराना है Udyam Registration में। जो टाइमलाइन दी गई है Udyam Registration में कन्वर्जन की, वह थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 दी गई थी ओरिजिनल नोटिफिकेशन में। देखते हैं इस नोटिफिकेशन में क्या चेंज आया है। ये बोलता है कि आपकी जो वैलिडिटी है, जो भी Udyog Aadhaar registration हुए हुए थे उनकी वैलिडिटी थर्टीएथ जून तक जो इशूड थे उनकी वैलिडिटी आपकी रहेगी थर्टी फर्स्ट मार्च तक। तो एग्जिस्टिंग एंटरप्रेन्योर्स जो कि थर्टीएथ जून तक रजिस्टर्ड थे उनका वैलिड रहेगा थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 तक। उसके बाद आपको कन्वर्ट कराना पड़ेगा अपना Udyam Registration में। नेक्स्ट पैरा बोलता है कि यूजर्स को अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि वो अपनी एडिट कर सके और अमेंड कर सके अपने डिटेल्स को Udyam Registration पोर्टल पे, अगर आपका एग्जिस्टिंग registration था तब भी। अभी ये अपॉर्चुनिटी खुली नहीं है, अभी ये फैसिलिटी ओपन नहीं हुई है, आप अभी कन्वर्ट नहीं करा पा रहे हैं Udyam Registration में, ना ही आप कोई अपडेट चेंज कर पा रहे हैं अपने एग्जिस्टिंग registration में, बट जल्द ही ये ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट बोलता है कि एक्शन क्या लेना है एंटरप्रेन्योर्स को। तो सबसे पहले तो यही एक्शन लेना है कि बाय थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 आपको अपना registration Udyam Registration में कन्वर्ट कराना है, क्योंकि उसके बाद आपका Udyog Aadhaar बिल्कुल भी वैलिड नहीं रहेगा। इसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट जो है वो है value of plant and machinery equipment पे। सबकी बहुत ज़्यादा क्वेरी है कि value of plant and machinery कैसे कैलकुलेट होएगी, तो इन्होंने यहाँ पे क्लेरिफाई किया है कि इस पर्टिकुलर registration के लिए जो प्लांट एंड मशीनरी की वैल्यू है या इक्विपमेंट की वैल्यू एंटरप्राइज की, उसको incometax एक्ट के अकॉर्डिंग ही कंसिडर किया जाए। जैसे कि incometax एक्ट में इसको कंसिडर किया जाता है, एग्जैक्टली इसी तरह आपको यहाँ भी कंसिडर करना पड़ेगा। और टैंजिबल्स को आप इंक्लूड करना है, सारे टैंजिबल्स को जैसे कि आप उसमें भी करते हैं यहाँ पे भी इंक्लूड करना है। इंटैंजिबल्स में आपको एक्सक्लूड जो करना है वो है land and building, furniture and fittings. तो जो भी आपकी मशीनरी है, जो भी आपके टैंजिबल्स हैं, वो आपको इंक्लूड करना है। साथ साथ जैसे कि आप जानते होंगे कि अगर आपने देखा होगा न्यू registration के लिए जो फॉर्म है उसमें वो बोलता है कि आपकी डेप्रिशिएटेड कॉस्ट क्या है, आपको वो इनपुट करनी है। जिस आप जब भी फाइल करते हो आपको प्रीवियस ईयर का डेटा डालना पड़ता है। तो वो बोलता है thirty first March thirty first March of the previous year में जो भी एसेट्स की आपकी प्लांट एंड मशीनरी इक्विपमेंट की जो डिप्रिशिएटेड कॉस्ट है आपको इनपुट करना है। तो अगेन वही क्वेश्चन आता है कि क्या होगी वो डिप्रिशिएटेड कॉस्ट, तो इसे बता दिया गया है कि डिप्रिशिएटेड कॉस्ट होगी वो रिटर्न डाउन वैल्यू होगी जो कि फाइनेंशियल ईयर एंड पे होगी incometax एक्ट के अकॉर्डिंग। तो बहुत ही क्लेरिफिकेशन दिया है इन्होंने कि कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आपको, या फिर अगर आप ये कहेंगे कि depreciation as per income tax act ही कंप्यूट करना है, और जो वहाँ पे डिप्रिशिएटेड कॉस्ट होती है as per income tax act वही यहाँ पे भी आपको इनपुट करनी है, और उसी के बेसिस पे आपकी value of plant and machinery और इक्विपमेंट कंसिडर की जाएगी। तो ये सर्कुलर आया था लेटेस्ट Udyam registration पे, बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। बहुत ज़्यादा वेट हो रहा है Udyam registration पोर्टल का, अगर वो ओपन हो जाए फॉर एग्जिस्टिंग Udyog Aadhaar registration वालों के लिए, क्योंकि वो चाह रहे हैं कुछ अमेंड करना, कुछ चेंज करना, इनफैक्ट अपना Udyog Aadhaar registration को Udyam registration में कन्वर्ट कराना, जो कि अभी बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं है। इनफैक्ट कुछ लोग तो ऐसा है जिनके काफ़ी डिटेल्स चेंज हुई हैं, अपडेट करना चाहते हैं वो अपना Udyog Aadhaar, लेकिन वो कर नहीं पा रहे हैं क्योंकि अभी तक ओपन नहीं हुआ है। लेकिन जैसा कि आपने देखा अभी पोर्टल में कमिंग सून आ रहा है, तो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है कि फॉर्म बहुत ही जल्दी ओपन होने वाला है। तो इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहिए। हमारा चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.